हेलो ऑफिसर्स, स्वागत है आप सभी लोगों का रीजनिंग के एक और प्यारे से वीडियो में, जिसमें हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं इनइक्वालिटी का एक प्यारा सा कॉन्सेप्ट जिसमें अक्सर कैंडिडेट्स का कंफ्यूजन होता है। Either or, ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिस कॉन्सेप्ट पर हर एक बैंकिंग एंड इंश्योरेंस एग्जामिनेशन में सवाल पूछे जाते हैं, और हम लोगों का टारगेट ये है कि हम कंसेप्ट क्लियर ना होने के कारण एक भी गलती इसमें ना करें। तो इस छोटे से वीडियो में आपका either or का जो भी कॉन्सेप्ट है इनइक्वालिटी में पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए डायरेक्ट एग्जांपल के थ्रू ही इसको समझ लेते हैं। तो मैंने आप लोगों को ये एक स्टेटमेंट और तीन एग्जांपल्स दिए, आप अपने आप से जरा चेक करके देखना आपको इनमें आंसर्स क्या मिलते हैं। ठीक है, फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो अगर हम इसमें चेक करें हमें आंसर्स क्या मिलते हैं, तो जैसा हमने प्रोसेस सीखा है सबसे पहले क्या करेंगे, कंक्लूजन्स पे नजर डालेंगे। ठीक है, कंक्लूजन्स पे नजर डालकर क्या करेंगे, यहां पर जो वेरिएबल्स है उनके बीच में रिलेशन निकालेंगे। तो S और Q के बीच में क्या रिलेशन मिलता है, Q is greater than equal to S। Relation हमें क्या मिला, Q is greater than और इक्वल टू S। ठीक, उसके बाद अगर हम कंक्लूजन्स चेक करते हैं तो ये कंक्लूजन गलत हो जाएगा, Q is greater than equal to S relation है तो दूसरा भी कंक्लूजन गलत हो जाएगा। जब दोनों कंक्लूजन्स गलत हो जाते हैं तो अक्सर हम आंसर क्या करते हैं, neither one nor two follows. पर यहां ऐसा नहीं है, कुछ खास सिनारियो बन गया है और वो खास सिनारियो के सेटिस्फाई होने के चलते आंसर इसमें आएगा either or. क्यों आया, मैं कंडीशंस बता देता हूं। जिन लोगों के लिए ये नया है ध्यान से सुनना, बस तीन कंडीशंस है। अगर तीन कंडीशंस आपने अच्छे से ध्यान से सुनी तो फिर जिंदगी में इस पर कंफ्यूजन नहीं है। तीन कंडीशंस, तीन एग्जांपल, सारा either or खत्म हो जाता है। ठीक है, तो चलो कंडीशंस क्या है। सबसे पहली either or की कंडीशन यह है, हमारे पास ऐसे दो कंक्लूजन्स होने चाहिए जिनमें सेम वेरिएबल्स आ चुके हों। ठीक है, देखो ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है क्या, ऐसे दो कंक्लूजन्स चाहिए जिनमें सेम वेरिएबल्स आ चुके हैं, एस क्यू क्यू एस, दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल, पहली कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। ठीक है, either or बनाने के लिए दूसरी कंडीशन होती है, वो दोनों कंक्लूजन्स गलत होने चाहिए।
वो दोनों कंक्लूजन्स क्या होने चाहिए? गलत होने चाहिए। ये सिर्फ इनइक्वालिटी के लिए याद रखना, ये कंडीशन सिर्फ इनइक्वालिटी के लिए याद रखना। सिलोजिज्म में थोड़ा सा करेक्शन चेंज होता है, वो चेंज मैं आपको जब सिलोजिज्म डिस्कस करेंगे तब बता दूंगा, ठीक है। तो दो कंडीशन समझ में आ गई। ये दो कंडीशन बहुत ही प्यारी और बहुत ही सिंपल है। क्या? दोनों कंक्लूजन में सेम वेरिएबल्स होने चाहिए, एस क्यू एस क्यू, ठीक, दोनों भी गलत होने चाहिए। और तीसरी एंड आखिरी कंसीडर, क-, कंडीशन है, सारे पॉसिबल रिलेशंस कंक्लूजन में कवर होने चाहिए। तीसरी और आखिरी क्या है? सारे पॉसिबल रिलेशंस, सारे पॉसिबल रिलेशंस कंक्लूजन में, किसमें? कंक्लूजन में कवर हो जाने चाहिए, कंक्लूजन में कवर होने चाहिए। अब ये तीसरी कंडीशन जिसने समझ ली ना, उसको इनइक्वालिटी में कभी परेशानी नहीं होगी, क्योंकि अक्सर गड़बड़ तीसरी कंडीशन में होती। पहले दोनों में कोई दिक्कत है? नहीं। पहली कंडीशन कहती है कि दोनों में सेम वेरिएबल होना चाहिए, है, दोनों गलत होने चाहिए, दोनों गलत भी है। तीसरी कंडीशन, सारे पॉसिबल रिलेशन किसमें? कंक्लूजन में कवर होने चाहिए। अब क्या मतलब है इसका? सारे पॉसिबल रिलेशन का मतलब देखो, कंक्लूजन में ध्यान से सुनना मैं क्या कह रहा हूं, कंक्लूजन में जो दो वेरिएबल्स रिपीट हुए हैं, कंक्लूजन में जो दो वेरिएबल्स रिपीट हुए हैं, उन दोनों वेरिएबल्स में जितने भी रिलेशंस पॉसिबल होंगे, ठीक है। अब Q और S में कितने रिलेशंस पॉसिबल हो रहे हैं? Q एंड S में सिर्फ दो रिलेशंस पॉसिबल हो रहे हैं। जितने भी रिलेशंस इन दोनों में पॉसिबल हो सकते हैं, सारे के सारे रिलेशंस कंक्लूजन में दिखने चाहिए। Q is greater than S conclusion में दिख रहा है क्या? हाँ, Q is greater than S second conclusion में दिख गया, ठीक। Q is equal to S first conclusion में दिख गया। तो जब तीसरी कंडीशन, तीनों की तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है, आंसर either or आ जाता है। एक बार क्विकली कंडीशंस रिपीट करूं, सिंपल, दोनों कंक्लूजन में सेम वेरिएबल, दोनों कंक्लूजन गलत, और इन दोनों में जितने भी रिलेशंस पॉसिबल हो रहे हैं सारे के सारे कंक्लूजन्स में दिखने चाहिए, ठीक। अब इसी तरीके से सेकंड सेट का आंसर क्या होगा, सब लोग चेक करो। हमें रिलेशन P और U के बीच में चाहिए, तो P से लेकर U तक जाने की कोशिश करते हैं तो बीच में खानदानी दुश्मन दिखते हैं, तो P एंड U के बीच में हम रिलेशन निकाल पाएंगे क्या? नहीं। तो ये क्या हो जाएगा? कैन नॉट बी डिटरमाइंड। इसका मतलब ये दोनों भी क्या हो जाएंगे? गलत हो जाएंगे। दोनों कंक्लूजन्स गलत हो गए। क्या यहां पर either or की पहली दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो गई है?
दोनों कंक्लूजन में सेम वेरिएबल है, पीयू पहले में भी है, पीयू दूसरे में भी है, दोनों कंक्लूजन में सेम वेरिएबल है, दोनों के दोनों गलत भी है, और दो क्या सारे पॉसिबल रिलेशंस कवर हो रहे हैं। पी और यू में कितने रिलेशंस पॉसिबल हो रहे हैं? पी एंड यू में कितने रिलेशंस पॉसिबल होंगे? P is greater than U हो सकता है, P is equal to U हो सकता है, P is less than U हो सकता है। क्या ये तीनों रिलेशंस हमें कंक्लूजन में दिखे? P is greater than U first conclusion में दिख रहा है, P is equal to U second conclusion में दिख रहा है, P is less than U second conclusion में दिख रहा है। P एंड U के बीच में तीन रिलेशंस पॉसिबल हो रहे थे, तीनों के तीनों कंक्लूजन में दिख गए हैं, तीनों के तीनों कंक्लूजन में दिख गए हैं। तीसरी भी कंडीशन यहां पर सेटिस्फाई होती है, इसीलिए इसका आंसर क्या आना चाहिए था? Either वन और टू फॉलोज। एक मिनट, यहां पर किसी के दिमाग में यह सवाल आया क्या, भाई साहब जब हमें सारे पॉसिबल रिलेशंस चेक करने हैं तो यहां पर हम लोगों ने इस पहले सेट के लिए हम लोगों ने सिर्फ दो रिलेशंस चेक किए और इसके लिए हम लोगों ने तीन रिलेशंस चेक किए। भाई साहब ऐसा क्यों? कुछ गड़बड़ है क्या? नहीं, अगर आपने कंडीशन को ध्यान से सुना तो गड़बड़ नहीं है, है ना? और यही सबसे बड़ा कंफ्यूजन होता है। ठीक, हम लोगों ने क्या देखा? हम लोगों ने ये देखा कि कंक्लूजन में जो वेरिएबल्स रिपीट हुए उनके बीच में जितने भी रिलेशंस पॉसिबल हो सकते हैं सारे के सारे दिखने चाहिए। अब Q and S के बीच में दो ही रिलेशंस पॉसिबल हो रहे थे, अब जबरदस्ती हम थोड़ी ना तीसरा रिलेशन घुसा देंगे। तो जितने इन दोनों के बीच में पॉसिबल है उतने ही चेक करेंगे। Q and S के बीच में दो ही पॉसिबल थे इसीलिए दो चेक किए। P एंड U के बीच में तीन रिलेशन पॉसिबल थे इसीलिए तीन रिलेशन चेक किए। बात खत्म। बात समझ में आ गई? अगर हाँ तो तीसरे सेट का आंसर देख लेते हैं। तीसरे सेट में are and you repeat हो चुके हैं, चांस है यहां पर भी either or बन सके। आर से लेकर यू तक जाते हैं, फिर से खानदानी दुश्मन हमें रास्ते में दिखाई देते हैं, तो are and you के बीच में हम लोग रिलेशन निकाल सकते हैं क्या? नहीं। यानी पहला कंक्लूजन गलत, दूसरा कंक्लूजन गलत, तीन में से दो कंडीशन स्वाहा, दो कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। कौन सी? पहली कंडीशन, दो कंक्लूजन में सेम वेरिएबल होना चाहिए, सेटिस्फाई हो गया। दूसरी कंडीशन, दोनों कंक्लूजन्स गलत होने चाहिए, सेटिस्फाई हो गया। ठीक है। तीसरी कंडीशन, जितने हम यहां पर ज्यादा ध्यान किस पर दे रहे हैं? जितने रिलेशंस हमें सिंबल चेक नहीं करने हैं, हमें क्या चेक करना है? रिलेशंस। जितने रिलेशन आर एंड यू के बीच में पॉसिबल है उतने रिलेशंस कंक्लूजन में होने चाहिए। आर एंड यू के बीच में पॉसिबल आर यू से बड़ा हो सकता है, आर यू के बराबर हो सकता है, या फिर आर यू से छोटा हो सकता है। क्या ये तीनों रिलेशंस कंक्लूजन में दिखाई दे रहे हैं? नहीं। आर यू से बड़ा, आर यू से बड़ा सेकंड कंक्लूजन में दिख रहा है, आर यू के बराबर सेकंड कंक्लूजन में दिख रहा है। अब जरा यहां पर ध्यान से चेक करना, क्या यहां पर R is less than U दिखाई देता है? R is less than U first conclusion में भी नहीं है, R is less than U second conclusion में भी नहीं है। इसका मतलब ये रिलेशन यहां से मिसिंग है। आर एंड यू के बीच में जितने रिलेशंस पॉसिबल हो रहे थे सारे के सारे यहां नहीं दिखे। ठीक, तो एक रिलेशन मिसिंग था, यानी हमारी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई। अब हमारी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई मतलब आंसर either or मार्क कर सकते हैं क्या? नहीं। तीनों की तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाए तो ही आंसर either or करेंगे, वरना नहीं। तो यहां पर आंसर क्या होगा? अगर आंसर either or नहीं कर सकते तो वही करेंगे जो यहां पे मिल रहा है। क्या यहां पर आंसर मिल रहा है? दोनों के दोनों कंक्लूजन्स गलत थे, है ना? तो दोनों के दोनों कंक्लूजन्स गलत मिलने पर हम आंसर क्या करते हैं? Neither one nor two follows. ठीक, अब यहां पर एक और छोटू सा कंफ्यूजन होता है। क्या कंफ्यूजन होता है यहां पर कि either और neither के लिए कुछ अलग कंडीशन है क्या? अरे सर, आपने either or का कंडीशन तो बता दिया, अब neither का भी बता दो। छोटा सा कंफ्यूजन है, Neither Nor के लिए कुछ कंडीशंस नहीं होती। आमतौर पे जब दोनों कंक्लूजन्स गलत हो जाते हैं तब हम Neither Nor मार्क कर देते हैं, पर उसमें कुछ एडिशनल कंडीशंस आती है, जैसे ये तीन कंडीशंस। दोनों कंक्लूजन गलत होने के बावजूद अगर ये तीनों सेटिस्फाई हुई, दोनों कंक्लूजन्स गलत होने के बावजूद अगर ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हुई तो आंसर either or आएगा। ठीक, अगर दोनों कंक्लूजन गलत है और ये तीन की तीन कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है, फिर जाके आंसर आएगा neither one nor two follows.
बस इतना सा छोटा कॉन्सेप्ट है, पर एक बार सही से कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिया तो ये आपको हर एक एग्जामिनेशन में जो एफर्ट लगता है ना यार, ये एग्जामिनेशन के लिए इसको अलग से पढ़ो, उसको अलग से पढ़ो, ये सारी चीज़ें खत्म हो जाती है। कोई भी कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हो अच्छे से उसको क्लियर करिएगा। अब आप लोग either or पर प्रैक्टिस करिए ताकि जो भी हम लोगों ने यहाँ पर पढ़ा हुआ है वो आपके कंप्यूटर में फिट हो जाए। ठीक, that's it from my side in this session. Thank you, take care and enjoy your time. Thank you so much.